21 तारीख को मंत्री आतिशी के साथ साथ पांच कैबिनेट मंत्री भी शपथ लेंगे। उसमें Mukesh Ahlawat जी भी, आपका भी नाम शामिल है। पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई हो मंत्री बनने के लिए।
Thank you thank you.
पहली बार आपको कमान दिया गया है, क्योंकि देखा जाए आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal इस्तीफा दे दिए, तो कितनी बड़ी जिम्मेदारी आपको ये दिया गया है?
ऐसा पहले तो मैं अरविंद जी का केजरीवाल जी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ जिन्होंने मुझ पे विश्वास किया और मैं उनके विश्वास पे खरा उतरने का पूरा पूरा प्रयास करूँगा और आतिशी जी का पूरा दिल से उनकी भी हेल्प करने का पूरा पूरा प्रयास करूँगा कि दिक्कत ना उन्हें भी आए और मैं आप करूँगा।
जी, यदि हम आम आदमी पार्टी का जिक्र करें तो एक बहुत बड़ा गंभीर आरोप लगाया गया था, जिसके वजह से जो Arvind Kejriwal है उनकी गिरफ्तारी हुई थी, सुप्रीम कोर्ट से वो जमानत पे छूटे, उसके बाद उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया। तो काफ़ी चैलेंजिंग समय है इस वक्त आम आदमी पार्टी के लिए, और किस तरह से आम आदमी पार्टी इस पर काम करेगी?
ऐसा शुरू से ही हम चैलेंजिंग फेस करते आ रहे हैं। लगातार दो साल से हमारे टॉर्चर किया जा रहा है और इतिहास में सबसे जो टफेस्ट पीरियड रहा है तो यही पीरियड रहा है।
जी।
दो साल, पिछले दो साल से लगातार हमारी पार्टी को तंग किया जा रहा है।
जी।
पहले सत्येंद्र जैन जी को गिरफ्तार किया, फिर मनीष सिसोदिया जी को गिरफ्तार किया, फिर संजय भैया को गिरफ्तार किया, फिर अरविंद जी छः महीने अभी गिरफ्तार करके फिर अब बाहर आए हैं।
जी।
तो उनका तो मकसद ये है कि बस आम आदमी पार्टी को बिल्कुल ख़त्म कर दें, लेकिन हमारी पार्टी ख़त्म नहीं हो रही क्योंकि हम लोग जनता के बीच से निकले हुए हैं और जनता केजरीवाल जी को पसंद करती है क्योंकि केजरीवाल जी ने जनता का काम किया है।
जी। जी। केजरीवाल ने जेल से बाहर आने के बाद उन्होंने कहा कि अब हम जनता की अदालत में जाएंगे, जनता के बीच में जाएंगे। तो बस कुछ ही महीनों के बाद दिल्ली में विधानसभा का चुनाव भी है, आप मंत्री बने हैं, आपके पास एक बड़ा जिम्मेदारी दिया गया है, उस जिम्मेदारी के साथ साथ चुनाव की जिम्मेदारी को किस तरह से निभाएंगे?
ऐसा केजरीवाल जी के नाम से वोट पड़ते हैं सारे और हम लोगों को जिम्मेदारी दी है, मंत्री का भी है उसको भी बखूबी से निभाएंगे और अपना इधर क्या नाम है एरिया में है उसको भी विधायक वाला उसको भी अच्छे ढंग से निभाएंगे।
जी। जी। भाजपा लगातार आम आदमी पार्टी पे हमलावर रहते हैं, तमाम मुद्दों को लेकर कर देखा जाता है कि भाजपा आप लोगों पे आरोप लगाती है, चाहे वो शराब घोटाला हो, जल बोर्ड मामला हो, तो भाजपा हमेशा से आप पे हमलावर है।
हाँ तो भाजपा कुछ करती तो है नहीं, उनको आरोपी लगाना है, वो बस मुद्दे उठाती रहती है, कभी यहाँ से उठा लो कभी वहाँ से उठा लो, करना धरना कुछ है नहीं उन लोगों ने। तो बस पब्लिक को भी पता है ये पूरे दो साल से टॉर्चर कर रखा पार्टी को, से ना बिल्कुल सोच रहे हैं इस पार्टी को ख़त्म कर दिया जाए, लेकिन पार्टी ख़त्म थोड़ी ना होएगी।
जी। जी।
केजरीवाल जी ने काम किया, अब हम केजरीवाल जी ने इस्तीफ़ा भी इसलिए दिया है कि मैं अब पब्लिक के बीच में जाऊंगा और लोगों से बातचीत करूंगा, लोगों को लगता है कि मैं ईमानदार हूं तो मुझे वोट देंगे, यदि उनको लगता है ईमानदार नहीं है तो।
जी। जी। जी बिल्कुल, ये हमारे साथ बात करने के लिए Mukesh Ahlawat जी थे, जो दिल्ली सरकार में नए मंत्री बने हैं। उनका साफ तौर पे कहना है कि हम Arvind Kejriwal के सिपाही हैं और हम किसी से डरने वाले नहीं, और लगातार हम Arvind Kejriwal के साथ दिल्ली के, आ, दिल्ली को बढ़ाने के लिए हमेशा काम करते रहेंगे। कैमरामैन सचिन के साथ मैं दीपक झा, दिल्ली, Bharat Samachar.